हे वेलकम फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं Abhinesh Kumar from Finnsys software और आज फिर से एक छोटे से क्विक सेशन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का ये शॉर्ट वीडियो मैंने सिर्फ इस बात के लिए बनाया है जहां पे हम थोड़ा सा MFDs के पेन एरिया के ऊपर फिर से फोकस करेंगे, फिर से उस पर देखेंगे। ऑल्दो हमने काफ़ी वीडियोस, काफ़ी सेशंस और वेबिनार्स इसी टॉपिक के ऊपर ऑलरेडी कर रखे हैं, लेकिन दोस्तों फिर भी हर रोज़ जब भी मैं लोगों से बात करता हूँ या किसी मीटिंग को एड्रेस करता हूँ तो मुझे समझ आता है कि कहीं ना कहीं हम म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स अपने पेन एरिया को समझने में नाकाम हो जाते हैं या कंफ्यूज हो जाते हैं। तो दोस्तों ये 10 टू 15 मिनट्स का वीडियो ज़रूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा और कोशिश करिएगा कि आप पकड़ पाएँ कि आपके बिजनेस का दर्द क्या है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके स्केलेबिलिटी के लिए और बिजनेस सक्सेस के लिए कि आपको अपने बिजनेस के पेन के बारे में पता हो। ये है कि चारों तरफ से इतनी राय, इतनी बातें, इतना सेल्स प्रेशर होता है कि हमें यही नहीं समझ आता कि हम प्रोडक्ट के हिसाब से अपना बिजनेस सेटअप करें या अपने पेन के हिसाब से प्रोडक्ट को खरीदें। सो दोस्तों, आज ये सेशन मज़ेदार होने वाला है, not in terms of exhaustive, बस की पॉइंट्स पे मैं डिस्कस करूंगा ताकि आपकी कुछ रोशनी डाल पाऊं आपके बिजनेस के इनपुट के ऊपर और आप फिर उसको और अच्छे से एक्सप्लोर कर पाओ।
इस सेशन सबसे इम्पोर्टेंट।
तो दोस्तों तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो देखने के बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये समझ आने वाली है कि how to look and evaluate your pain relieving tool और अ mutual fund software. जो भी mutual fund software के आज बाज़ार में हम बातें करते हैं, हम बहुत सारे 38, 40, 45 mutual fund software हैं और हर कोई दावा करता है कि वो ये है तो वो वो है, और एजेंट बेचारे, म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर बेचारे बहुत सारे इतने सेल्स कॉल और इतने पिच को देख के कंफ्यूज हो जाते हैं। सो दोस्तों, आज ये क्लैरिटी आपको मिल जाएगी कि एग्जैक्टली आपके लिए क्या ज़रूरी है, कौन सा mutual fund software लेना चाहिए और कैसे उसको अपने हिसाब से तोलना चाहिए। तो दोस्तों, ये सेशन में आपको Finnsys एकेडमी मदद करने जा रहा है। जैसा कि मैंने बताया, मैं हूं अभिनेश कुमार, मैं Finnsys एकेडमी को बिलोंग करता हूं, रिप्रेजेंट करता हूं, उसका मेंटोर हूं और मैं आपको मदद करने वाला हूं इन पूरे प्रोसेस में। तो दोस्तों, पहले ज़माने में ट्रेडिशनली हमारे देश में म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स को कैसे देखा जाता था, किस तरह से नामाकरण उनकी की जाती थी और कैसे उनको डिवाइड किया जाता था। तो दोस्तों, पहले इंडिविजुअल डिस्ट्रीब्यूटर, जिन्हें हम आईएफए के नाम से जानते थे, वो एक व्यक्तिगत तौर पे धंधा करते, बिजनेस करते थे, उनको इंडिविजुअल डिस्ट्रीब्यूटर कहा जाता था। फिर एक दूसरी कैटेगरी इंस्टीट्यूशनल होते थे, जो बड़े-बड़े कोटक सिक्योरिटी, डीएसपी वगैरह, इनाम, ये सब जो होते थे इंस्टीट्यूशनल डिस्ट्रीब्यूटर कहलाते थे। फिर national distributor Bajaj, RR and that kind of names आप सुना करते थे, काफ़ी अच्छे बड़े डिस्ट्रीब्यूटर्स होते थे। रीजनल में कुछ ऐसे प्राइवेट लिमिटेड प्लेयर्स होते थे जो अपने एरिया में बड़ा फेमस हो जाते थे, जैसे कि उत्तर प्रदेश में, बिहार में, पंजाब में, तो अपने रीजन में बहुत फेमस होते थे और बड़े होते थे। और बैंकिंग ऑब्वियसली आप लोग जानते हैं, उसमें बहुत सारा डिस्ट्रीब्यूशन चैनल हुआ करता था। ये था traditionally categorised categorisation of mutual funds. But अगर हम न्यू एज की बात करें तो ये सब खत्म हो चुकी है दोस्तों। अब ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप बजाज कैपिटल हो या एनजे हो या प्रूडेंट हो या कौन हो, आपके पास टूल होना चाहिए काम करने को, तो ये पूरा इंडिया आपका है दोस्तों। तो ये पूरा हमारे लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं यहाँ काम करूँ या यहाँ काम करूँ, ईस्ट हो या नॉर्थ हो, साउथ हो या वेस्ट हो, अपने लिए बहुत सिंपल है कि टूल सही होना चाहिए। तो जिसके पास टूल सही है वो उसके लिए पूरा भारत है, अब कोई सीमा उसके लिए नहीं रह जाती है। तो इसीलिए आज न्यू एज कैटेगराइजेशन को जब हम MFD में करते हैं तो सिर्फ दो ही लोग रह गए, एक इंडिविजुअल व्यक्ति लोग और दूसरे इंस्टीट्यूशनल लोग जो प्राइवेट लिमिटेड, एलएलपी लिमिटेड, इसमें सब आ जाएंगे। तो अब दूरी मिटाने के लिए, कस्टमर्स की ज्योग्राफिकल रीच को पकड़ने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपको मल्टीपल ब्रांचेस खोलने पड़े। आपके पास हथियार अच्छे हों, सिस्टम अच्छा हो, प्रोसेस अच्छा हो, तो बड़े आराम से आप बैठे-बैठे यहाँ से जहाँ भी चाहें वहाँ बिजनेस कर सकते हैं। सो सेंटर खोलना, ब्रांच एक्सपेंशन, ये सब बहुत अब पुरानी बातें हो गई। तो दोस्तों आज हम इन्हीं चर्चाओं पे आगे बढ़ते हैं और क्विकली आपको इन दोनों सेगमेंट में देखते हैं कि क्या इनका दर्द है, क्या इनके बिजनेस की ग्रोथ को रोकता है, ताकि हम उसका अगर कोई उपाय, कोई निवारण लेकर आ पाएँ तो वो मज़ेदार होगा। सो दोस्तों, new age categorisation of mutual funds की जब हम बात करते हैं आज के इस कैटेगरी में, जब इंडिविजुअल्स की बात करते हैं, जो ऐसे म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर जो प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड या किसी तरह की कंपनी का फॉर्मेशन करके करे बगैर काम कर रहे हैं, तो उनका क्या रीज़न होगा ऐसा करने का? मेरा, मेरे को समझ आता है कि उनके पास कोई प्लान नहीं है अपने जनरेशन इनहेरिटेंस देने के लिए। यहाँ पे लोग डिबेट भी कर सकते हैं कि नहीं नहीं मैं इंडिविजुअली कर रहा हूँ, इसका क्या मतलब, कल को मेरा बेटा आएगा, फिर मेरी बेटी आएगी, फिर मेरे बच्चे आएंगे। बट मुझे लगता है कि जो भी आदमी इंडिविजुअली काम करता है वो शायद ये सोच के काम नहीं करता कि उसका बिजनेस बहुत बड़ा होने वाला है। वो यही सोच के काम करता है कि उसका छोटा सा बिजनेस होगा, सौ पचास क्लाइंट वो मैनेज कर लेंगे, फिर उसके बाद उनके बच्चे को मन होगा तो वो भी सौ पचास मैनेज कर लेंगे, और इस तरह वो चलेगा तो चलेगा, नहीं चलेगा तो बंद हो जाएगा। उनके पास कोई लॉन्ग टर्म प्लान नहीं होता, इसीलिए वो इंडिविजुअली काम कर रहे हैं। क्योंकि देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये होता है कि जो लोग इंडिविजुअल काम कर रहे हैं उनको चैनल बेस्ड बिजनेस में कोई इंटरेस्ट नहीं होता, क्योंकि चैनल बेस्ड बिजनेस वो कर भी नहीं पाएंगे।
क्यों नहीं कर पाएंगे? अगर आज मैं अभिनेश कुमार हूँ और मैं सौ सब ब्रोकर बनाना चाहूँ, हो सकता है मेरी दोस्ती यारी में बन जाए, बट मेरे सब ब्रोकर्स को फेथ नहीं होगा कि कल को अभिनेश कुमार मर गया तो पता नहीं कमीशन आएगी ट्रेल की नहीं आएगी, और आएगी तो कैसे आएगी, कौन देखेगा, कौन गारंटी लेगा। तो इंडिविजुअल व्यक्ति के पास स्केलेबिलिटी बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, वो अपनी बिजनेस को एक्सपैंड नहीं कर सकता बड़े लेवल पे, क्योंकि ट्रस्ट इशू आ जाता है और हर कुछ उसके सर पे आके बैठा रहता है, वो नहीं तो कुछ भी नहीं। क्यों ऐसा नहीं है कि आज मैं मर जाऊं तो मेरी पत्नी उठा के पूरा बिजनेस वैसे ही चला लेगी जैसे मैं चलाता हूं। तो इसलिए लोगों को फेथ नहीं होता। लोगों को फेथ तब होता है जब आप अपने म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन को इंस्टीट्यूशनलाइज कर दें, उसे प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड या एलएलपी में कंपनी का फॉर्म दे दें और आप उस कंपनी को एक सिस्टम में ढाल दें, एक प्रोसेस में ढाल दें। खैर, मेरा ये लेक्चर और ये स्लाइड इस बात पे नहीं है कि which is good, this is good और दैट इज गुड। मेरा बात सिर्फ इतना है कि दोनों तरह के लोग अब को एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो आज जो लोग इंडिविजुअल हैं उनके दर्द अलग हैं और जो लोग इंस्टीट्यूशनल हैं उनके दर्द अलग हैं, उनका पेन एरिया अलग है। तो हम बात तो सिर्फ पेन एरिया की करने वाले हैं, इसीलिए मैंने बस ये दो डिवीज़न बनाए। सो इंडिविजुअल्स जिनका कोई जनरेशनल प्लान नहीं है उनके पेन एरिया अलग हैं, इंस्टीट्यूशनल जो लॉन्ग टर्म बिजनेस प्लान के लिए आया है, जिसे बिजनेस को बड़ा बनाने का मन के अंदर मंशा है, जो कि बहुत सोच समझ के अपने कंपनी को आगे ले जाना चाहता है, उसका दर्द बिल्कुल अलग है। यहाँ पे इनका फोकस बिल्कुल नहीं था टीम और चैनल पे, मगर इंस्टीट्यूशनल जैसे ही आप बनते हैं आपका फोकस बढ़ने लगता है टीम बनाने में, चैनल बेस्ड सब ब्रोकर्स बनाने में, क्योंकि आपको ट्रस्ट मिलने लगता है, लोग आप पे विश्वास करने लगते हैं। फॉर एग्जांपल, मेरी एक प्राइवेट लिमिटेड या एलएलपी कोई फर्म है, अगर मैं नहीं रहा तो कोई बात नहीं, मेरा जो दूसरा डायरेक्टर है वो रहेगा या मेरी टीम रहेगी, मेरा बिजनेस, बिजनेस कभी नहीं मरता, एज you know. सो दोस्तों, न्यू एज कैटेगराइजेशन के हिसाब से हम आगे बढ़ते हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको इंटरेस्टिंग लग रहा होगा ये टॉपिक। धीरे-धीरे हम अपने मुद्दे पे उतरने वाले हैं दो चार स्लाइड्स के अंदर ही। तो सबसे पहले कॉमन पेन एरिया की बात कर लें, और कॉमन पेन एरिया तो जो सभी के साथ है, कोई भी म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर हो, सबका ये दर्द है। मैं यहाँ जो लिखने जा रहा हूँ दोस्तों, तो लीड मैनेजमेंट बिल्कुल कॉमन पेन है, चाहे आप इंडिविजुअल हो, चाहे इंस्टीट्यूशनल हो, चाहे जो भी हो। कैसा होता है ये दर्द, उसके बारे में हम बात ज़रूर करेंगे, बट फिलहाल ब्रॉडर अगर हम सेगमेंट में बात करें अपने पेन एरियाज़ को, तो लीड मैनेजमेंट एक ऐसा एरिया है जहाँ पे हमें बहुत दर्द होता है। दर्द है कहाँ से लीड लाएं, दर्द है कैसे लीड लाएं, बहुत सारे ऐसे पेन हैं। तो लीड मैनेजमेंट एक ऐसा सेक्शन है जहाँ पे आपको मदद की, नॉलेज की या implementation of new digital tools की ज़रूरत पड़ती है दोस्तों।
लीड मैनेज तो चलो किया, लेकिन जब लीड कन्वर्ट हो गई, क्लाइंट को ऑनबोर्ड करना एक आज के दिन में बहुत बड़ा पेन एरिया है। इतना आसान नहीं है कि आप बैठे-बैठे कर लें। प्लेटफॉर्म पे ऑनबोर्ड करना अलग है, कैंप्स में अलग है, कार्वी में अलग है, नॉर्मल में अलग है, केवाईसी बनाने के अलग-अलग तरीके हैं। सो दोस्तों, ये जो एरियाज में कंफ्यूजन और प्रॉब्लम है, obviously government knows, regulator knows about it and they are doing lot of things for making it seamless. But जब तक नहीं हो रहा है तब तक हम लोग जो भी अवेलेबल uh, हमारे पास औजार हैं उसके बदौलत uh, इसको सीमलेस बनाना आज के दिन में बहुत ज़रूरी है। तो ये पेन एरिया आपको एड्रेस करना पड़ेगा, इस पे सीखना पड़ेगा कि कैसे हम क्विकली क्लाइंट ऑन बोर्ड करें। थर्ड जो कॉमन एरिया है वो है risk profiling and asset allocation as per AMFI D D Q. पता नहीं आप में से कितने लोग इस शब्द से वाकिफ हो, ड्यू डिलिजेंस क्वेश्चनर कहते हैं दोस्तों। और अगर आप वाकिफ नहीं हैं और नहीं जानते हैं तो शायद आपने फिर एम्फी का एग्ज़ाम ठीक से नहीं दिया है या आप बहुत पुराना एग्ज़ाम दिए हो। तो दोस्तों एम्फी के बुक में ये बड़े अच्छे से एक्सप्लेन्ड है व्हाट इज़ ड्यू डिलीजेंस, और उसके बदौलत हर 100 करोड़ के ऊपर जिसकी एसेट पहुंच गई होगी उन सबको इसका ऑडिट भी होता है। सो दोस्तों, मैं डी डी क्यू की यहाँ पे कोई चर्चा नहीं कर रहा, बस इतना समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस प्रोसेस के तहत एम्फी सेबी के दिए हुए नियमावली के अंदर चाहती है कि हर एक MFD proper risk profiling and product suitability करने के बाद ही क्लाइंट को कोई भी प्रोडक्ट दे। तो ये जो नियम का तरीका है ये कैसे अप्लाई करना है, ये एक पेन एरिया है। जो लोग इसके बारे में नहीं जानते या इस, इस वाली बात से नहीं डरते, आ, मेरे ख्याल से वो अपने बिजनेस में बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं खुद। <laughs> सो, दोस्तों, ये थर्ड एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर्थ, इन्वेस्टमेंट एग्जीक्यूशन। यहाँ दर्द है, यहाँ भी दर्द है। अलग-अलग लोग सोचते हैं अरे मैं तो कैंप से पूरा क्लाइंट को भेज देता हूँ लिंक और क्लाइंट डाल देता है, अरे मैंने तो कार्वी यूज़ करता हूँ फलाना। अरे मेरा कहना है ये दर्द समझिए, आप कोई भी टूल यूज़ करते हो अगर आपकी ब्रांडेड नहीं है वो, अगर आपके नाम से वो नहीं जा रही है, तो आज नहीं कल क्लाइंट समझ जाएगा, बोलेगा इसमें क्या अलग था, तुम रोज कैंप से मुझे लिंक भेजते हो, मैं ही क्यों ना जाके माई कैंप्स में कर लूं भाई। तो अल्टीमेटली आपको दर्द अभी नहीं समझ आ रहा है, दर्द तब समझ आएगा जब क्लाइंट आपका directly my CAMS, M F central कहीं से भी ट्रांजेक्ट करने लगा, क्योंकि आपने ही उसे सिखा दिया, आप ही उसको रोज रोज लिंक भेज रहे हो। सो होना क्या चाहिए, आपका दर्द ये था कि मैं कैसे अपने ब्रांड से लिंक भेजूं, मैं कैसे अपना खुद का प्लेटफॉर्म मेंबरशिप से लिंक भेजूं। So these are the things which you should be clear about and learn more about. So investment execution is not a joke, it has to be understood well. बहुत सारे लोग एएमसी का ऐप यूज़ करते हैं, मैन्युफैक्चरर के छोटे-छोटे डिफरेंट ऐप्स से बोलते हैं मैं स्मार्टली यूज़ करता हूँ।
भाई तो फिर आप अपने कस्टमर को कितने नैश बनवाते होगे? क्या एसबीआई में एसबीआई का ऐप यूज़ करते समय एसबीआई का नैश बनाएंगे, कैम्स में कैम्स का नैश बनाएंगे, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में आईसीआईसीआई के नाम का नैश बनाएंगे, तो कितना नैश होगा? NACH mean A C H mandate. So दोस्तों, अगर ये ए सी एच मैंडेट हम मल्टीपल जगह बनाने के बजाय अगर एक अपने प्लेटफॉर्म के नाम का बनवा लें और उससे हम जहां चाहें वहां इस्तेमाल करें तो कितना अच्छा होता। तो ये सब बातें समझना सीखना ज़रूरी है और ये दर्द है आज MFD का। जो हमारा पांचवा एरिया जो मेन दर्द है वो है कस्टमर को रिव्यू करना, इंगेज करना, पोर्टफोलियो अपडेट करना एंड सेटिस्फैक्शन सर्वे लेना। ये भी डीडीक्यू का नियम है दोस्तों। ये भी सरकार और रेगुलेटर आपसे कहती है कि आपको ये करना है, ये ज़रूरी है, बट बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटर नहीं समझ पाते मैं कैसे करूं, मैं इसको ऑटोमेट कैसे करूं अपने प्रोसेस में कि मेरा ये सब काम हो जाए, मैं किस तरह से बात करूं। ऐसी कई सारी प्रॉब्लम्स को हम कॉमन पेन एरिया कहते हैं दोस्तों। या ये जो मैंने यहाँ आपके सामने लिखा, ये आपके क्लाइंट का पूरा लाइफ साइकिल है। एक ग्राहक जब आपके दरवाजे आता है और अंत तक आपके साथ रहता है, ये पूरा साइकिल घूमता रहता है और इसी साइकिल को सर्विस करने के काम को म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस कहते हैं दोस्तों। तो अगर आप अपने म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में सीरियस हैं, उसे बड़ा बनाना चाहते हैं, उसे ह्यूज कॉर्पस पे खड़ा होना चाहते हैं, तो दोस्तों ये दिन है कि आप अलर्ट हो जाएं। ये समय है कि आप इसके बारे में सीरियसली टॉक करें, बातें करें और कंफ्यूजन अपने मन से उड़ा दें। किस बेसिस पे और किन चीज़ों की मदद से आप अपने इन पेन एरिया को दूर कर सकते हो, ज़रा सा हम देखने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों थोड़ा डेप्थ पे जाते हैं तो ये जो पेन डिफरेंस है दो, दोनों के लिए अलग-अलग है। दोनों के लिए मतलब जो मैनेजमेंट होती है, जो कंपनी के मालिक होते हैं या फिर डायरेक्टर्स होते हैं, उनके लिए अलग दर्द है और जो टीम मेंबर या आपके एम्प्लॉय हैं उनके लिए अलग दर्द है। तो पहले तो मैंने एक कॉमन दर्द आपको बता दिया कि ये कॉमन है, जो ये दर्द सभी के लिए है। लेकिन इस दर्द का भी जब हम और नीचे उतरेंगे तो आपको अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग दर्द है और उसके लिए आपको उपाय अलग-अलग ही ढूंढना पड़ेगा दोस्तों। आप ये नहीं कह सकते कि मैं एक, एक टूल से सब दर्द दूर कर दूंगा। तो इसीलिए दोस्तों, जैसा मैंने कहा था कि इस सेशन में मैं आपके पेन को हाईलाइट करने जा रहा हूं। अगर आप अपने पेन को पहचानने सीख गए, अगर आप अपने दर्द से रूबरू होना सीख गए, तो आप कई तरीके के अच्छे टूल्स और सिस्टम डेवलप कर सकते हो, खरीद सकते हो, बना सकते हो। सो दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने यहाँ पे आपको बताया कि मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम कुछ दर्द देखें, जैसे hiring, training and managing a team for lead generation. Lead generation हमने देखा कि कॉमन दर्द है, इस लीड जनरेशन में कॉमन दर्द है, लेकिन एक मैनेजमेंट का दर्द क्या है कि मैं कैसे टीम मेंबर को हायर करूं जो मेरा ये लीड जनरेशन का काम करे, यानी इसको कहते हैं मार्केटिंग डिपार्टमेंट बनाना।
तो आपको ये ये दर्द कौन दूर कर सकता है? ये दर्द दूर कर सकता है आपका ट्रेनिंग का मॉड्यूल। आप कैसे बच्चे रखेंगे? ट्रेंड लड़के भी रख सकते हो, लड़कियाँ रख सकते हो, लेकिन उससे अच्छा है कि आप खुद का अपना एक ट्रेनिंग मॉड्यूल डेवलप करो कि अगर मैं किसी को मार्केटिंग डिपार्टमेंट में हायर करूँगा तो उसे सिखाऊँगा how to create, send and generate lead from various medium of communication, emails, SMS, WhatsApp, social media, blog pages, landing pages. अब ये कौन देगा भाई, ये कौन सिखाएगा? सो, दर्द आपको समझ आ गया कि आपका दर्द या तो ये है कि मुझे टीम बनाना है और दूसरा आपके टीम बन गई तो उसको सिखाना है। तो ये दोनों दर्द है। तो दर्द क्या निवारण है? बहुत सारे लोग ये पूरा चीज उठा करके आउटसोर्स कर देते हैं, किसी बाहर की कंपनी को दे देते हैं कि भाई तू कर ले यार मेरा। बिल्कुल गलत है। छोटा अगर आप एजेंट हो तो कर सकते हैं, आपकी आज साइज 100 करोड़ के नीचे आप कर सकते हैं, बट अगर आप 100 करोड़ 150 करोड़ के ऊपर हैं, आपको you have to adopt system दोस्तों, you have to invest here. आपको अपनी मार्केटिंग डेवलपमेंट टीम में एक डिजिटल मैनेजर रखना पड़ेगा, उस पर खर्च करनी पड़ेगी, उसे इन चीज़ों के बारे में सीखना और सिखाना पड़ेगा। वो ट्रेनिंग कहाँ से लेंगे? Obviously Finnsys gives you all the support to that. Finnsys Academy में ऐसे कई कोर्सेज हैं, बहुत सारे फ्री हैं, कोई पैसा नहीं लेते हम, आप आराम से अपने, और अगर हम आप Finnsys के सॉफ्टवेयर यूज़र हैं तब तो बिल्कुल ही नहीं लेते, आपको बस ब्लॉक करना होता है टाइम, समय और चीज़ें, और आप आराम से सीखिए। दूसरी ओर आपको इन सब चीज़ों में अलग-अलग और ट्रेनिंग्स उपलब्ध है मार्केट में, प्रोफेशनल ट्रेनर्स हैं, अलग-अलग कोर्सेज हैं जिनके बेसिस पे आप ये काम कर सकते हो। बट जैसा मैंने कहा कि आज के इस सेशन में मेरा काम सिर्फ आपको इस दर्द से रूबरू कराना था, तो दर्द मैंने बता दिया। अब अगर हम दूसरे चैप्टर पे आए तो देखें मैनेजमेंट का दूसरा दर्द क्या है, creating and managing the interface, the physical office. तो ये भी एक अलग दर्द है दोस्तों। सो, अगर हम एक मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से दर्द देखें तो एक ऑफिस को बनाना, मैनेज करना, उसका इंटरफेस बनाना, जैसे कि सुंदर हो, रिसेप्शन अच्छा हो, चीज़ ठीक हो, वहाँ पे टेबल कैसी लगी है, एंट्री कैसी है, बोर्ड कैसा लगा है, वगैरह वगैरह। और वेबसाइट डिजिटल इंटरफेस है, मोबाइल डिजिटल इंटरफेस है। तो इंटरफेस शब्द तो आप जानते ही होंगे दोस्तों। इंटरफेस का मतलब होता है कि आपको कैसे ग्राहक देखेगा, कैसे आपसे मिलेगा, कैसे हाई करेगा। तो अभी तक फिजिकल ऑफिस जो आप जहाँ बैठते होंगे, अब वेबसाइट और मोबाइल ऐप एक अच्छा माध्यम बन चुका है।
टीम के लिए यहाँ पे कोई दर्द नहीं है, आपके लिए यहाँ पे दर्द है कि मैं कैसा वेबसाइट बनाऊँ, मैं कैसा मोबाइल ऐप बनाऊँ, मैं किस तरह का फिजिकल ऑफिस रखूँ, तो ये आपका दर्द है। अगेन इस दर्द में दूर कैसे करते हैं? Finnsys सॉफ्टवेयर जैसी कंपनियाँ आपका ये पूरा वेबसाइट, मोबाइल का पूरा ठेका लेती हैं और आपको बना करके सेटअप देती हैं। So that's the way we relieve you from the pain. Membership registration of the transaction, ये आपका पेन है कि मैं एमएफयू लूँ कि एनएससी का प्लेटफॉर्म लूँ कि मैं कैम्स का लूँ कि कार्वी का लूँ, ये पेन आपका है। लेकिन जैसा मैंने कहा, ध्यान रखिए जहाँ एपीआई हो वही प्लेटफॉर्म को इंटीग्रेट करिए, क्योंकि वो एपीआई जब आपके कंपनी के ब्रांड के अंदर चली जाएगी तो आपके वेबसाइट में भी दिखेगी, आपके मोबाइल ऐप में भी दिखेगा, तो कस्टमर को आपकी ब्रांड के अंदर ये ऑनलाइन ट्रांजैक्शन मिलेगा, तो उसके चलते आपकी ब्रांड एग्जिस्टेंस और ब्रांड वैल्यू बढ़ेगी दोस्तों, ना कि आप अपने आप को कहीं थर्ड पार्टी फेंक रहे हो। तो ये एपीआई इंटीग्रेशन करना बहुत ज़रूरी है। तो ये आपका पेन है, इस पेन को अगेन हमारी जैसी कंपनी चुटकी में रिलीव करती है आपको प्रोडक्ट के अंदर इनबिल्ट एपीआई देके। और जहां बात आती है मेंबर्स की, तो आपके टीम मेंबर्स, सब ब्रोकर्स, आरएम्स को लर्न करना पड़ेगा कि कैसे ऐसे प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हैं इंटीग्रेटेड फॉर्मेट में, यानी आपके वेबसाइट और एप्लीकेशन के अंदर कैसे वो अपने ग्राहकों को क्विकली ऑनबोर्ड कर पाएँ, कैसे वो अपने कस्टमर्स को उसी के थ्रू ट्रांजैक्ट करवा पाएँ। तो अपने ब्रांड के अंदर और अपने इंटरफेस के अंदर आपके द्वारा दिए गए एपीआई से कैसे कस्टमर को हैंडल करना है, ये है टीम का पेन। तो यहाँ पे फिर से ये पेन कौन हरेगा? आपकी ट्रेनिंग, आपका नॉलेज, आप उनको कैसे सिखाते हो, कैसे पढ़ाते हो, उस बात पर डिपेंड करता है कि वो टीम आपका कैसे यूज करेगी। तो उसके लिए ज़रूरी है पहले आपको पता हो, तो आपको पहले ये सीखना होता है दोस्तों, and that is very very important. ना क्रिएटिंग और developing a proper method of client risk profiling, ये ऐसा दर्द है ना, इस दर्द से तो मैं गारंटी करता हूँ एक दो परसेंट से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर इस इंडिया में नहीं है जो इस दर्द से कंप्लीटली फ्री हैं। सबको ये दर्द है, और वो दर्द इसलिए है क्योंकि ये ड्यू डिलिजेंस का पार्ट है, ये सेबी के नियमावली में है कि तुम डिस्ट्रीब्यूटर हो, तुम एडवाइज़र नहीं हो, और जब आप डिस्ट्रीब्यूटर हो, एडवाइज़र नहीं हो, तो आपको बहुत नियम है आपके ऊपर, कुछ कर सकने का, कुछ नहीं करने का, ये कर सकते हैं आप, ये नहीं कर सकते हैं आप। तो ऐसे नियम का उल्लंघन ना हो जाए आपके प्रोसेस में, इस बात को मद्देनजर रखते हुए आपको पूरा प्रोसेस डेवलप करना पड़ता है। तो दोस्तों ये जो कंप्लायंस के मद्देनज़र पूरी प्रोसेस बनाई जाती है risk profiling and asset allocation की, वो एक इंपॉर्टेंट पेन है, और वो पेन मैनेजमेंट का अगेन Finnsys सॉफ्टवेयर जैसी कंपनी बड़े आराम से हम एक आराम उस फ्लो के अंदर ही आपका काम कर देते हैं। हमारा पूरा सॉफ्टवेयर इस तरह डिज़ाइन किया गया है, बनाया गया है कि आपका ये पेन आपके आड़े ना आए। लेकिन ज़रूरत क्या है?
आपके टीम को लर्न करने की कि how to use that company tool for this initial and compulsory process of new client onboarding. कैसे ये रिस्क प्रोफाइलिंग और एसेट एलोकेशन का इस्तेमाल करना है, ये आपकी टीम को सीखना होगा दोस्तों। अगर वो नहीं सीखेगी और आप उसको टूल पकड़ा दोगे तो अल्टीमेटली आपका फेल हो जाएगा पूरा सिस्टम। तो you have to first create, develop और बाय। जब आप वो कर लेते हो फिर आपको ट्रेन करना पड़ेगा अपनी टीम को टू यूज that. And ये एक बहुत बड़ा पेन है इंडस्ट्री का। मैं आपको बताऊँ 80% पेन अभी एक सर्वे में आया है कि सारे टीम मेंबर्स का यही पेन है। वो नौकरी तो ज्वाइन कर लेते हैं किसी MFD के यहाँ, तनख्वाह भी उनको मिलने लगती है, मगर उन्हें क्लाइंट से रिस्क प्रोफाइलिंग और उनके एसेट एलोकेशन पे बात करना उनको नहीं आता। वो प्रोडक्ट की बातें कर लेते हैं, ये सर अच्छा स्कीम है, ये बुरा स्कीम है, सर ये देखिए इसकी रेटिंग, ये देखिए सर ये रिसर्च, बट वो उनकी पूरी जर्नी, लाइफ के उनके गोल्स और रिस्क प्रोफाइलिंग के ऊपर डिस्कस नहीं कर पाते। सो ये जो ट्रेनिंग है, ये ट्रेनिंग इन हाउस होनी चाहिए, लेकिन इस दर्द को कैसे दूर करना है ये ढूंढना काम है इस मैनेजमेंट का, जो भी यहाँ ओनर हैं MFD उनको। तो खैर यहाँ भी बहुत सॉल्यूशंस हैं, हम आपको बाद में बताएंगे। फिलहाल लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट पेन जो मैनेजमेंट के लिए है, जो मुझे समझ आता है, वो है work automation. How to automate a process कि आपके कस्टमर का रिव्यू ठीक से हो जाए, उनका तीन महीना पे रिव्यू होना है कि छः महीना पे रिव्यू होना है, ताकि कल को आपको कस्टमर उठ के ना कहे कि तुमने तो मुझे पूछा ही नहीं और ये सौ की चीज़ अस्सी हो गई, तुम पूछ रहे होते तो शायद मैं इसे निकाल लेता, लेकिन तेरे नहीं रिव्यू करने के कारण I have lost money, और वो आपके ऊपर केस ठोक देता है या आप पे इल्ज़ाम धरता है। तो दोस्तों रिव्यू is very important कि सर आप जिस सवारी पे बैठे हो ठीक हो, अच्छे हो, स्वस्थ हो, और वो जब यस कहे उसी फीडबैक को आपको इंपॉर्टेंट है कि रखना होता है ड्यू डिलीजेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। यानी जब आपके यहाँ ऑडिटर आता है और सौ करोड़ के ऊपर वाले लोग अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो जानते होंगे कि ऑडिटर उनसे पूछता है आके कि दिखाइए आपका क्या प्रोसेस है review of the customer, review of the feedback. तो दोस्तों लर्निंग टू रिव्यू ये टीम को सीखना है, उनको पता होना चाहिए कि कस्टमर से कैसे किस फॉर्मेट में भरवा के लेनी है। आपके पास वो सिस्टम बनाने का काम आपका है और फॉलो करने का काम टीम का है। तो ये दोनों दर्द का भी Finnsys आपको निवारण देता है दोस्तों। तो ये देखा आपने आज जो मैंने इन दो स्लाइड्स में आपसे छोटी-छोटी बातें की, ये सारे दर्द एक कॉमन दर्द हैं, लेकिन जब इनके अंदर आप घुसते जाओगे तो आपको समझ आएगा कि यस, यही दर्द हम सभी का है। और इन सब के ऊपर एक बड़ा घाव बनाता है, एक बड़ा दर्द देता है कि सौ से ज़्यादा टूल्स हैं, इतने सॉफ्टवेयर्स हैं, इतने ट्रेनर हैं, जो अलग अलग दवाइयाँ बेच रहे हैं। ये लो, ये खाते ही तुम्हारा दर्द ठीक हो जाएगा। कोई कहता है ये लो, ये मेरा सॉफ्टवेयर खरीदते ही तुम एकदम बादशाह बन जाओगे। और MFD बेचारा कंफ्यूज होता रहता है कि मैं कौन सी दवाई खाऊं, या तो वो बहुत सारी दवाइयाँ खा रहा होता है और या फिर उसे पता ही नहीं होता कि मैं क्या खा रहा हूँ। सो जनरली MFD बेचारे म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स प्रोडक्ट खरीद लेते हैं या सॉफ्टवेयर खरीद लेते हैं, बाद में से देखते हैं कि मैं उसके अंदर कहाँ फिट बैठता हूँ। कुछ लोग तो फोटो देख के खरीद लेते हैं, कुछ का क्राइटेरिया होता है कि अरे ये बहुत सुंदर दिख रहा है, इसका डैशबोर्ड बहुत अच्छा दिख रहा है, अरे इसका फोटो बहुत अच्छा दिख रहा है, इसका चार्ट बहुत है, इसके अंदर फलाना चीज़ आती है। जैसे अभी मुझे कुछ टीम ने बताया कि एक सॉफ्टवेयर कंपनी ने बोला कि अरे देखिए मेरे में ये आता है कि सेंसेक्स से कैसा कंपैरिजन है मेरा मार्केट का, मैं बेंचमार्क से रिपोर्ट निकालता हूँ, मैं तो ये भी दे देता हूँ कि इस म्यूचुअल फंड में कितना इक्विटी है, सॉरी कितना आईटी है, कितना फार्मा है, कौन-कौन से शेयर्स हैं। भाई साहब, फैक्ट शीट कस्टमर को अगर आपको देनी है, आपको अपने सॉफ्टवेयर में यही बनाना है और इसी के लिए आप सॉफ्टवेयर खरीदते हो, तो फिर आपको अपना पेन पता ही नहीं है। आपका पेन ये नहीं है, आपका पेन ये था कि मैं कस्टमर को उनके इन्वेस्टमेंट का वैल्यूएशन कैसे दे पाऊं। आपका पेन ये नहीं था कि कस्टमर अपने प्रोडक्ट का सिलेक्शन कैसे कर पाए, क्योंकि अगर वो पेन आपने दूर करने की कोशिश की कि कस्टमर अपना प्रोडक्ट खुद कैसे सेलेक्ट कर ले, तो दोस्तों ज़्यादा दिन नहीं है फिर। सो अल्टीमेटली हमारा business is not about selling research, our business is selling relationship, our business is all about motivation, our business is selling the savings concept.
आपकी ज़िंदगी के
So अगर आप अपने बिजनेस के बेसिक्स से डेविएट हो जाओगे, अगर आप अपने बिजनेस के बेसिक्स पेन एरिया को ही नहीं पहचानोगे, तो आप अल्टीमेटली गलत टूल खरीद के बैठ जाओगे दोस्तों। और यही बात को यहाँ पे Finnsys एकेडमी आपको मदद करता है, वो आपको समझाने की कोशिश करता है कि अपने पेन को डिवाइड कर लो दो पार्ट में, एक मैनेजमेंट पार्ट में और एक टीम पार्ट में, और तब देखो कि जो प्रोडक्ट आप खरीदने जा रहे हो वो प्रोडक्ट आपको कौन-कौन सी दर्द की दवाई दे रहा है, आपके एडमिन पार्ट में कौन-कौन सी दवाइयाँ आपको मिल रही हैं और आपके क्लाइंट यानी कि सॉरी आरएम पार्ट पे और सब ब्रोकर्स पार्ट पे कौन-कौन सी दवाइयाँ मिल रही हैं।
फिर तो हम वो दोनों लोगों की।
क्या हम लोग जैसे कंपनी यानी कि Finnsys software annual subscription plan में आपको बेचते हैं बिजनेस मैनेजमेंट का टूल जिससे आपकी सारी दर्द खत्म हो जाए, और Digital Marketing का टूल जिससे आपका लीड जनरेशन वगैरह का दर्द खत्म हो जाए। सो ऑब्वियसली ये दोनों तरह के टूल के अलग-अलग कॉस्ट होते हैं, दोनों ज्वाइंटली भी आती है, दोनों सेपरेटली भी आती है। मैं यहाँ प्रोडक्ट सेल्स की आपको कंसेप्ट तो नहीं बता सकता, लेकिन इतना ज़रूर समझा सकता हूँ कि अगर आपने अपना दर्द सही से पहचान लिया तो उसकी दवा भी आप सही से खरीद पाओगे, आप बेवजह अपने पैसे बर्बाद नहीं करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप छोटे स्टार्टर एएमसी हो, डिस्ट्रीब्यूटर हो, 25-20 करोड़ के नीचे है तो आपके लिए सर्वर का टॉपिक इतना बड़ा टॉपिक नहीं है, स्पीड आपके लिए इतना इशू नहीं है, क्योंकि कम जगह में आप ज़्यादा डेटा रख सकते हो, तो इसलिए सर्वर आपको सस्ता पड़ेगा। और उस सर्वर के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर आप डालोगे, जैसे कि हम यहाँ तो एग्जांपल Finnsys का दे रहे हैं, बाकी का मैं नहीं जानता, अंदाजन दस हज़ार रुपये का सॉफ्टवेयर पड़ता है, यानी चौदह हज़ार रुपये सालाना में आपका सारा काम हो जाता है। अगर आप यहीं पे बड़े आते हो साइज में, फॉर एग्जांपल ढाई सौ करोड़ के ऊपर है या सौ करोड़ के ऊपर है, तो दोस्तों सर्वर का साइज आपको बड़ा लेना पड़ेगा, क्योंकि स्पीड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ग्राहक बढ़ चुके हैं, ज़्यादा ग्राहक, ज़्यादा डेटा, ज़्यादा प्रोसेसिंग छोटे सर्वर पे नहीं होएगा, तो सर्वर का साइज बढ़ाना पड़ेगा, वहाँ खर्च करनी पड़ेगी आपको। और आपका सॉफ्टवेयर के अंदर भी ये दस हज़ार का जो मिल रहा था, ये क्यों अट्ठाईस हज़ार का मिल रहा है? क्योंकि आपको अपना मोबाइल स्टोर पे रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, आईओएस पे भी लेना पड़ेगा, एंड्रॉयड पे भी लेना पड़ेगा, तो टोटल कॉस्ट आपकी सालाना बढ़ जाती है। सो चौदह हज़ार से लेके अस्सी हज़ार तक की रेंज इस बात पे नहीं डिपेंड करती कि आपको कौन सा सॉफ्टवेयर दिया जा रहा है, इस बात पे डिपेंड करती है आपका दर्द क्या है, आपको किस चीज़ का निवारण चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इस टॉपिक को स्टॉप करता हूँ और आप लोगों को thank you बोलते हुए, जिन्होंने भी ये पूरा वीडियो देखा है, प्लीज़ और लोगों से शेयर कीजिए और अपने म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में अपनाइए इन चीज़ों को। आपको देखना ये है ज़रूरी कि मेरा जो भी दर्द है, जो भी दर्द है, वो दर्द एडमिन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, वो दर्द एसोसिएट या आरएम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है और ग्राहक पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है। सिर्फ इकलौता एक, एक नज़र से मत देखिए। 98%, 95% people when I talk about, they only look at a software or solution from their point of view. उनको लगता है बस मेरा काम हो जाए। अरे भाई जरा ये तो सोचो कि तुम जो चीज़ खरीद रहे हो, लगा रहे हो, एडॉप्ट कर रहे हो, तेरे ग्राहक को कैसा फील होगा। आप कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए। आप बोलते हैं कि नहीं नहीं मुझे तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर चाहिए जिसके अंदर बहुत अच्छी सॉफ्टवेयर रिपोर्ट आती हो, ऐसी रिपोर्ट आती हो जिसमें ये बना हो, ऐसे चार्ट आ जाए, यहाँ पे पाई आ जाए, ये डिटेल आ जाए। भाई ये ग्राहक को नहीं समझ आ रही है, तुम कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, उस बेचारे को क्या पता अल्फा क्या है, बीटा क्या है, सेंसेक्स क्या है, ये क्या है। उसको चाहिए मैंने क्या इन्वेस्ट किया और मेरा क्या वैल्यू है, सिंपल एज that. उसको चाहिए मेरा प्रॉफिट क्या रेट से बढ़ रहा है, मैं बैंक डिपॉजिट से बेटर हूं कि बैंक डिपॉजिट से खराब हूं, दैट्स ऑल. उसे क्या फर्क पड़ रहा है IT index, mid cap index और लार्ज कैप इंडेक्स से कंपैरिजन करने का। उसे क्या मतलब है इस बात से कि हीरो होंडा इसमें बढ़ा है कि हीरो होंडा घटाया गया है।
So sometimes you get confused that whether you are buying things for yourself और for your customer. So be very clear about it before buying any MFD software कि आप क्या खरीद रहे हो, आप किसके पॉइंट ऑफ व्यू से खरीद रहे हो। मेरा मानना है आपका पॉइंट ऑफ व्यू हमेशा कस्टमर का होना चाहिए। आप कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से खरीदिए, देखिए उससे कौन सा ऐप मिलने वाला है, उसको कौन सा वेब पैनल मिलने वाला है, उसे कैसी फीलिंग आने वाली है अपने सॉफ्टवेयर के अंदर, उसको किस तरह से आप एड्रेस करने वाले हो, उसको कौन-कौन सी कम्युनिकेशन के लिए आपको साधन दिए जा रहे हैं। आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत कुछ ऐसे भी प्राप्त कर लेते हो, आपको पहले इनका देखना है, उसके बाद इनका देखना है, और तब फिर थर्ड में आरएम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाता है, और तब आप किसी भी सॉफ्टवेयर को फाइनल कर सकते हो। सो दोस्तों, और ज़्यादा जानना है, ऑनलाइन डेमो देखनी है Finnsys सॉफ्टवेयर की, देखिए खुल के, हमें रिक्वेस्ट डालिए, सिर्फ एक मिस्ड कॉल डाल दीजिए nine zero one five two one one five two one. जब घंटी बजे उसके बाद काट दीजिए। आपको जो भी कॉल बैक आएगा उनसे कह दीजिए कि मुझे डेमोन्स्ट्रेशन देखना है। वो लोग आपको डेमोन्स्ट्रेशन का टाइम फिक्स करेंगे और हम आपको लाइव डेमो के थ्रू सिखाएंगे। मेरा नाम है अभिनेश कुमार। ज़्यादातर ग्रुप डेमो जब भी होती है मैं करता हूँ, तो अगर आपको मान लो एग्जाम्पल महीने में दो बार, एक बार जब भी हम ऐसा ग्रुप डेमो करते हैं, अगर आपका इंटरेस्ट आ चुका है या हमारे यहाँ रिकॉर्डेड रहता है तो हम आपको उस ग्रुप डेमो में न्योता देते हैं। आप डेमो देखिए और हमसे बातें करिए। लाइव वेबिनार होती है, क्वेश्चन आंसर होते हैं, ताकि आप और अच्छे से अपने इस बिजनेस को स्केल कर सकें। इस ईमेल आईडी को भी यहाँ पे आप नोट कर लें, admin@armfintech.com। आराम से इस पे फ्रीली जो चाहें लिखिए, मेल करिए, बताइए हमें कि आप क्या चाहते हैं, हम आपको कॉल बैक करेंगे और आपसे बातें करेंगे। सो दोस्तों, इसी के साथ आज का ये छोटा सा वीडियो जो मैंने बनाने की कोशिश की आप लोगों के बेसिक थॉट प्रोसेस को क्लैरिटी देने के लिए, I hope I am successful in that and keep in touch, just keep us updated.